देखिए, अमीर हो या गरीब या फिर महिला हो या पुरुष और बच्चे बूढ़े, सबको gift पसंद है। Gift यानी उपहार, जिसकी लेन देन यानी आदान प्रदान ही काफ़ी लंबे समय से चली आ रही है। और देखिए, gift के आदान प्रदान से एक दूसरे की भावनाएं, एक दूसरे की सम्मान को एक्सप्रेस करते हैं। यानी gift देने का जो ट्रेडिशन है ना, ये देखिए दिन भर दिन बढ़ता जा रहा है और इसमें लोग अच्छे खासे पैसा भी खर्च कर रहे हैं। तो फिर Gift shop business को कैसे शुरू किया जाए, चलिए इसमें हम आगे बढ़ते हैं। नमस्कार, मैं विजय कुमार, बिजनेस कंसल्टेंट। सबसे पहले जानेंगे gift कब दिया जाता है। देखिए, अगर किसी का बर्थडे आता है तो बर्थडे पे बर्थडे gift, अगर किसी का एनिवर्सरी आता है तो एनिवर्सरी gift, या फिर किसी का रिटायरमेंट हुआ तो रिटायरमेंट पे भी gift, या फिर देखिए कहीं पे अगर शादी होता है तो वहाँ पे वेडिंग gift, ऐसे ही देखिए क्रिसमस पे gift, वैलेंटाइन पे gift, टीचर्स डे पे gift, यानी ऐसे और भी अलग अलग ओकेजन पर gift दिया जाता है। परंतु ये कौन कौन सा gift है जो आपके Gift shop के अंदर होना चाहिए और ये टॉप सेलिंग प्रोडक्ट भी होता है। जैसे कि देखिए soft toys, diaries, greeting card, photo frame, office stationery, wall clock, wall decor, या फिर देखिए coffee mug, ceramic mug, show piece, wallet, perfume, handmade collection, ये कुछ प्रोडक्ट होता है जो कि मोस्ट ऑफ the customer आपके Gift shop में आके खरीदेंगे। तो फिर ऐसे gift प्रोडक्ट को ना हम कहाँ से सस्ते में खरीद सकते हैं। देखिए, भारत के अंदर लगभग हर एक बड़े शहरों में, लाइक अगर हम दिल्ली की बात करें तो दिल्ली के अंदर देखिए सदर बाजार या फिर चांदनी चौक, जहाँ से आपको gift की हर एक आइटम मिल जाएंगे, वो भी होलसेल प्राइस में। और देखिए अगर आप यूपी से है ना तो फिर यूपी में देखिए मुरादाबाद और मेरठ, जहाँ से मेटल gift और फाउंटेन gift को आप सस्ते में खरीद सकते हैं। देखिए मुरादाबाद को ना पीतल की नगरी कहा जाता है, यानी ब्रास सिटी कहा जाता है, जहाँ से देखिए ब्रास हैंडीक्राफ्ट आइटम को आप सस्ते में खरीद सकते हैं। और फिरोजाबाद से देखिए ग्लास हैंडीक्राफ्ट, सहारनपुर से फोटो फ्रेम, वुडन आर्ट और कानपुर से देखिए लेदर वॉलेट और पर्स को आप खरीद सकते हैं। ऐसे देखिए सेरामिक मग और कॉफ़ी मग के लिए गुजरात और यूपी में खुर्जा, जहाँ से आप सस्ते में ले सकते हैं। और शो पीसेस के लिए आंध्र प्रदेश और देखिए वॉल डेकोर और वॉल क्लॉक के लिए दिल्ली का सदर बाजार और चांदनी चौक। और इसके अलावा देखिए हैंडमेड कलेक्शन के लिए राजस्थान जयपुर, जहां से आप ले सकते हैं। देखिए अगर आप Gift shop को ना बड़े स्तर पे शुरुआत कर रहे हैं तो फिर आप अलग अलग लोकेशन पे जाके gift प्रोडक्ट को आप बल्क में परचेज कर सकते हैं। परंतु अगर आप छोटे स्तर पे शुरुआत कर रहे हैं तो फिर एक ही जगह से आप बल्क में परचेज कर सकते हैं। लाइक जैसे कि देखिए अगर आप दिल्ली में हैं तो फिर सदर बाज़ार या फिर चांदनी चौक, जहाँ पे आपको gift की सभी प्रकार आइटम मिल जाएंगे, वो भी सस्ते में मिलेंगे। इसके अलावा देखिए भारत के और भी बड़े शहरों में ना आपको होलसेल रेट में मिल जाएंगे। और इसे पता करने के लिए आपको जाना होगा इंडिया मार्ट पे, जहाँ पे जाके आप आसानी से ढूंढ सकते हैं, यानी आपके नज़दीकी होलसेलर कौन है जिनसे आप होलसेल प्राइस में खरीद सकते हैं। अब देखिए Gift shop business में आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा और ये इन्वेस्टमेंट कहाँ कहाँ होगा। देखिए सबसे पहले जो आपका इन्वेस्टमेंट होगा Gift shop के लिए, यानी शॉप के लिए आपको स्पेस की ज़रूरत होगी। और स्पेस अगर आप रेंट पे जाते हैं तो फिर हर महीना आपको रेंट देना होगा और उसके अंदर आपको इंटीरियर भी करना होगा। परंतु देखिए ये जो इंटीरियर है ना, ये आपके बजट के हिसाब से करना होगा। सपोज देखिए मान के चलिए अगर आप 3-4 लाख में शुरुआत कर रहे हैं, छोटे स्तर पे शुरुआत कर रहे हैं, तो फिर देखिए आप इंटीरियर पे ना ज़्यादा पैसा खर्च नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आगे आपका और भी खर्चे होंगे ना। जैसे कि देखिए इन्वेंट्री यानी gift प्रोडक्ट को खरीदने के लिए आपको सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना होगा। और देखिए कस्टमर लाने के लिए मार्केटिंग भी करना होगा, तो मार्केटिंग पे भी आपका इन्वेस्टमेंट होगा। और देखिए आपका मंथली ऑपरेशनल कॉस्ट, लाइक देखिए हर महीना आपको इलेक्ट्रिसिटी बिल देना होगा। अगर आप एक एम्प्लॉय रखते हैं तो फिर उनको हर महीना सैलरी भी देना होगा। यानी ओवरऑल अगर देखा जाए ना तो 3 से 4 लाख लेके आप एक छोटे स्तर पे शुरुआत कर सकते हैं, परंतु बड़े स्तर पे ये आपके ऊपर है, 20, 30, 40, 50 लाख जो चाहे आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। परंतु देखिए Gift shop के लिए ना आप कस्टमर कैसे लाएंगे, यानी आप मार्केटिंग कैसे करेंगे, क्योंकि मार्केटिंग से ही तो कस्टमर आते हैं ना। जैसे कि देखिए social media marketing, content marketing, viral marketing, email marketing, influencer marketing, search engine marketing, offline marketing, या फिर देखिए trade show, event, community building, offer and discount. इसके अलावा देखिए आप टेंट हाउस ओनर के साथ भी टाई अप कर सकते हैं, क्योंकि देखिए जहाँ पर भी टेंट होता है ना, कुछ ना कुछ ओकेजन होता है, जैसे कि एनिवर्सरी, बर्थडे, वेडिंग, तो इनके साथ जब आप टाई अप करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर मिलने की उम्मीद होती है। देखिए इसी प्रकार अलग अलग तरीके से आप कस्टमर ला सकते हैं। देखिए इसके ऊपर ना मेरा एक पुराना वीडियो है जो कि मैंने बहुत डिटेल में बताया कि Gift shop के अंदर कस्टमर कैसे आते हैं, और उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप उस वीडियो को जरूर देखिए। अब देखिए Gift shop business में कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स जो आपको हमेशा ध्यान में रखना होगा। सबसे पहले देखिए कॉम्पिटिटर। देखिए आपको ना कॉम्पिटिटर से हमेशा 2 कदम आगे रहना होगा। लाइक देखिए आपका प्रोडक्ट क्वालिटी कैसा है, आपका प्रोडक्ट प्राइसिंग आप कैसे रखते हो, उस पर ऑफर, डिस्काउंट और उस पर कस्टमर का सेटिस्फेक्शन, कस्टमर सर्विस और फाइनल देखिए आपका लोकेशन, ये सारे चीज़ों पे ना आपको कंपटीटर से बेहतर होना पड़ेगा। और दूसरा देखिए कस्टमर के हिसाब से आपको हमेशा प्रोडक्ट रखना होगा, क्योंकि कस्टमर के हिसाब से जब आप प्रोडक्ट रखेंगे तो फिर आपका वो प्रोडक्ट फास्ट मूविंग आइटम बन जाएगा, और जितना ज़्यादा फास्ट मूविंग आइटम आपका इन्वेंट्री के अंदर होगा उतना ज़्यादा चांसेस है कि आपका इन्वेंट्री के अंदर डेड स्टॉक भी बहुत कम होगा। डेड स्टॉक यानी जो माल आपका नहीं बिक रहा है। और तीसरा देखिए जब भी आप gift प्रोडक्ट का खरीदेंगे हमेशा लार्ज क्वांटिटी यानी आप बल्क में परचेज करें, ताकि आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएंगे, और जब आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा सेल्स करते वक्त आप अच्छे मार्जिन के साथ प्रॉफिट भी कमा पाएंगे। और चौथा देखिए कुछ सिलेक्टेड प्रोडक्ट के ऊपर ना आप ऑफर या डिस्काउंट कर सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर आपके Gift shop के अंदर आएंगे। और पांचवा देखिए touch and feel gift products, यानी आपका Gift shop का डिज़ाइन ऐसा होना चाहिए जब कस्टमर आपके Gift shop के अंदर आएंगे वो खुद प्रोडक्ट को निकाल के देख सके, यानी कस्टमर को आप खुद देखने दीजिए बजाय कि आप खुद निकाल के उनको दिखाएं, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है ना जब कस्टमर खुद देखते हैं तो जल्दी डिसीजन ले लेते हैं और ख़रीद भी लेते हैं। और फाइनली देखिए क्लीनिंग, यानी आपका जो Gift shop है ना ये हमेशा साफ सुथरा रहना चाहिए। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए मैं विजय कुमार आप सभी लोगों को हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद।